बिहार के दो रिक्त Rajyasabha सीटों के लिए भारतीय जनता पार्टी के द्वारा नामों की घोषणा की जा चुकी है। एक नाम बहुत पहले उपेंद्र कुशवाहा का घोषणा हो चुका था और दूसरा नाम जो है कल भारतीय जनता पार्टी के द्वारा शाम में घोषणा किया गया। दूसरा नाम गोपालगंज के रहने वाले मनन कुमार मिश्रा का है और आज हम आपको बताएंगे कि मनन कुमार मिश्रा हैं कौन, क्यों उनको Rajyasabha भेजा जा रहा है और उसके अलावे जो खींचातानी जदयू और भाजपा के बीच चल रही थी इस Rajyasabha सीट को लेकर के, वो भाजपा के खेमे में कैसे गई, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। मनन कुमार मिश्रा गोपालगंज के कुचायकोट के रहने वाले हैं। मनन कुमार मिश्रा कई बार बार काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरमैन रह चुके हैं। वर्तमान में वो बार काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरमैन हैं और Rajyasabha उनको भारतीय जनता पार्टी अपने टिकट पर भेज रही है। उसके बाद से तमाम नामों की जिनकी चर्चा चल रही थी कि Rajyasabha भेजे जा सकते हैं, अब उन सभी नामों पर संशय की स्थिति आ गई है और एक तरह से इस बात को फिक्स कर लिया गया है कि ये सीट भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में चली गई है। अब सबसे पहले तो ये कि मनन कुमार मिश्रा को भारतीय जनता पार्टी के द्वारा Rajyasabha भेजने से फायदा क्या है, तो मनन कुमार मिश्रा जो है साल 1980 में पटना लॉ कॉलेज से वकालत की पढ़ाई करते हैं और उसके बाद वकालत करना शुरू करते हैं, पटना हाईकोर्ट में अधिवक्ता बनते हैं और उसके बाद कई बार बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बनते हैं। मतलब ये कि उनकी पकड़ जो है लॉ सेक्टर में बहुत तगड़ी है और उनका पकड़ वकीलों पर बहुत अच्छा है। इस कारण से भारतीय जनता पार्टी ने मनन कुमार मिश्रा का नाम तय किया ताकि वकीलों की एक कम्युनिटी को भारतीय जनता पार्टी साधने में कामयाब हो जाए। दूसरा ये मनन कुमार मिश्रा जो है वो BCI, BCI के अध्यक्ष तो हैं, लेकिन जिस जाति से वो आते हैं वो ब्राह्मण जाति से आते हैं और इस कारण से स्वर्ण वोट बैंक को साधने में भी मनन कुमार मिश्रा जो हैं भारतीय जनता पार्टी की तगड़ी मदद कर सकते हैं और इस कारण से स्वर्ण वोटरों को अपने खेमे में बनाए रखने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने मनन कुमार मिश्रा को Rajyasabha भेजने का निर्णय लिया है। अब आते हैं इस बात पर कि जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता पार्टी में जो खींचातानी थी Rajyasabha सीटों को लेकर के, कई नाम जो सामने आ रहे थे उसका क्या हुआ। हमने कुछ दिन पहले खबरों के माध्यम से आपको बताया था कि सरयू राय झारखंड के जो हैं वो जनता दल यूनाइटेड में ज्वाइन किए हैं और जनता दल यूनाइटेड उनको Rajyasabha भेजना चाहती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इस सीट पर अपना कब्जा कायम रखा और सरयू राय की जगह या फिर जनता दल यूनाइटेड के किसी अन्य प्रत्याशी की जगह ये सीट जो है भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई। ये सीट खाली कैसे हुई थी? तो एक तो सीट मीसा भारती का खाली हुआ था और दूसरा खाली हुआ था भारतीय जनता पार्टी के कोटे से Rajyasabha जाने वाले विवेक ठाकुर का। इन दोनों ही सीटों को लेकर के संशय की स्थिति थी कि अब कौन जाएगा। अब खबरें ये आ रही हैं कि उपेंद्र कुशवाहा का नाम भले ही भारतीय जनता पार्टी ने घोषित किया हो, लेकिन ये जनता दल यूनाइटेड की पेशकश थी नीतीश कुमार की पेशकश थी और इस कारण से ये माना जा रहा है कि जनता दल यूनाइटेड के कोटे से ही उपेंद्र कुशवाहा को Rajyasabha भेजा गया है और दूसरा जो भारतीय जनता पार्टी के कोटे की सीट बची उस पर मनन कुमार मिश्रा जो हैं वो अपना कार्य दबदबा कायम रखे और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से वो Rajyasabha जा रहे हैं। अब आप इस बात को समझ लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी और जदयू के तरफ से जब तक नामों की घोषणा नहीं हुई थी तब तक कई तरह के कयास लग रहे थे। अभी हमने आपको कल ही खबर के माध्यम से बताया था कि उपेंद्र कुशवाहा का जो नामांकन है वो भी एक दिन आगे बढ़ा दिया गया था। मतलब ये कि 20 तारीख को जो नामांकन होना था उसको 21 तारीख को कर दिया गया था, जो 21 तारीख अंतिम तिथि है और अंतिम तिथि को इसलिए शायद कर दिया गया था क्योंकि अब Rajyasabha के दो उम्मीदवार एक साथ नामांकन भरेंगे और मनन कुमार मिश्रा के साथ जाकर के उपेंद्र कुशवाहा जो है Rajyasabha का नामांकन भरेंगे। इन दोनों का ही चुना जाना लगभग तय है क्योंकि विपक्ष की तरफ से कोई उम्मीदवार नहीं है और ऐसे में ये लोग निर्विरोध रूप से चुनाव जीत जाएंगे। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, मनन कुमार मिश्रा और उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के आप क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है कि किस कारण से भारतीय जनता पार्टी ने मनन मनन कुमार मिश्रा को Rajyasabha भेजने के लिए चुना है? इन सभी मुद्दों पर अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।